हेलो फ्रेंड्स, आपके अपने YouTube channel run with time eleven पर आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, पिछले वीडियो में आप लोगों ने उपसौर और अपसौर की स्थिति को आप लोगों ने समझ लिया था और आज इस वीडियो में हम लोग जो है देखेंगे कि चंद्रमा की कलाएँ कैसी होती हैं और ये कैसी घटती हैं और कैसे बढ़ती हैं, इनके बारे में अध्ययन करेंगे। तो आइए इस वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। इससे पहले हमारे इस चैनल पर जो भी हमारे नए मित्र हैं और जो भी हमारे पुराने मित्र हैं, उन सबका स्वागत है। तो दोस्तों, आइए हम लोग सीखते हैं चंद्रमा की कलाएँ। उससे पहले दोस्तों, तो इसमें सबसे पहले ये आता है कि चंद्रमा अपने अक्ष पे पाँच डिग्री झुकी हुई है तथा ये पृथ्वी की एक परिक्रमा साढ़े अट्ठाईस दिन में पूरा कर लेती है। उसके बाद यहाँ पे वायु की अगर हम बात करें तो वायु भी है लेकिन विरल अवस्था में है। और तीसरा कंडीशन ये है कि अगर कोई वस्तु या कोई व्यक्ति इस पृथ्वी पर 60 केजी का है तो चंद्रमा पर एक बटा छः हो जाता है। इसमें प्रकाश भी नहीं है और ये सूर्य के प्रकाश से जो है प्रकाशित होता है और जिसे हमें इसकी अनेक कलाएं दिखाई पड़ती हैं। कला के पीछे एक कारण और है, क्योंकि जो ये चंद्रमा है अपने अक्ष पे पाँच डिग्री झुकी हुई है, ये अपने अक्ष पे तथा जो पृथ्वी की जो परिक्रमा कर रही है इस चारों दिशाओं में, उसकी गति एक समान है, क्योंकि वो अपने अक्ष पर भी और अपने परिक्रमण गति पर भी वो जो है साढ़े अट्ठाईस दिन में ही जो है एक चक्कर पूरा करती है। जबकि पृथ्वी में ऐसा नहीं है। पृथ्वी में एक राउंड, जिसको हम घूर्णन गति, जिसको रोटेशन कहते हैं, वो 24 घंटे में एक चक्कर पूरा करती है तथा सूर्य की परिक्रमा जो है एक वर्ष में यानी तीन सौ पैंसठ दिन में पूरा करती है। लेकिन यहाँ चंद्रमा में एक चीज़ ध्यान देना होगा, इसके जो अक्षीय गति है और जो इसके कक्षीय गति है यानी कक्षा की जो गति है वो समान है यानी बराबर है। और इस तरह से इसमें एक उभयतर, जिसको हम कहते हैं गुरुत्वाकर्षण केंद्र बल, यानी कि एक बल जो चंद्रमा से आ रही है और एक बल जो पृथ्वी से आ रही है, इन दोनों बलों को मिला करके बीच में एक जो केंद्र बनता है उसे हम कहते हैं उभयतर गुरुत्व केंद्र बल। ये जो है जोड़े रहती है। जैसे हम देखते हैं कि कोई भी व्यक्ति है, अगर दूसरे व्यक्ति का हाथ ऐसे पकड़ ले तो वह उसी एक्सिस पर जैसे पृथ्वी की अपने अक्ष पे राउंड कर रही है, ठीक उसी प्रकार से जो है चंद्रमा भी चलती रहेगी। क्यों? क्योंकि उसी उभयतर गुरुत्व केंद्र के कारण, और जिससे चंद्रमा का हमें केवल आधा भाग ही दिखाई पड़ता है।
कैसे, आइए इसको ग्लोब के माध्यम से भी समझते हैं। मान लीजिए ये आपकी पृथ्वी है, ये आपकी पृथ्वी है और पृथ्वी पर अगर ये मान लीजिए चंद्रमा है और ये राउंड कर रही है पश्चिम से पूर्व दिशा में, तो ऐसे ऐसे करेगी, ऐसे ऐसे, ना कि ये अपने अक्ष पे ऐसे नहीं घूमेगी। ये अगर इसका फेस, ये वाला पोर्शन आप देखेंगे, ये वाला पोर्शन, अगर इसका फेस यहाँ पे है तो ऐसे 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 ऐसे, कहने का मतलब ये है, फिर यहाँ पे आ जाएगी इस तरह से। तो कहने का अर्थ यही है कि जो चंद्रमा है वो अपने अक्ष पे तथा अपनी परिक्रमा के पथ पर जो है वो साढ़े अट्ठाईस दिन में ही जो है पूरा करती है। अब हम लोग समझेंगे कि इसमें चंद्रमा की जो कलाएं हैं वो कैसे जो है बदलती रहती हैं। देखिए, हम लोग जो है अमावस्या से ही शुरू करेंगे। ये है आपका जो है सूर्य, और हम लोग जानते हैं कि चंद्रमा में अपना स्वयं का प्रकाश नहीं है। मान लीजिए ये यहाँ पे तो चंद्रमा ये बना ही हुआ है और ये आपकी है पृथ्वी। जब तीनों एक सीध में आएंगे तभी जो है बनेगा, यानी सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी, तभी ये अमावस्या बन सकता है। तो देखिए यहाँ पे अगर हम दूसरा एक चंद्रमा बनाएं इसी के जस्ट समान ही, तो आप देखते हैं हमने अभी बताया कि चंद्रमा में अपना स्वयं का प्रकाश नहीं है और ये सूर्य के प्रकाश से ही प्रकाशित होता है। जो सूर्य का प्रकाश है वो चंद्रमा के आधे भाग पर ही पड़ रहा है। क्यों? क्योंकि चंद्रमा जो है वो पाँच डिग्री झुकी हुई है, यानी इस रूप में है। तो जो ये वाला हिस्सा है, ये वाला पोर्शन, हम लोग पृथ्वी पर हैं तो इसका यही वाला हिस्सा हम लोग देखेंगे, ये वाला जो हिस्सा है नहीं देख पाएंगे। और ये जो सूर्य का प्रकाश है जो आधे भाग पर पड़ रहा है तो ये परावर्तित होकर पुनः वायुमंडल में बिखर जाता है, जिसके कारण हम इधर के भाग को, यानी इस चंद्रमा के पिछले वाले भाग को नहीं देख पाते हैं और हमें इस तरह से लगता है कि ये जो है अमावस्या की काली रात है, यानी कि आज चंद्रमा नहीं दिखाई दे रहा है, जिसको हम कहते हैं अमावस्या। इसी को हम क्या कहेंगे? अमावस्या, अमावस्या। अब देखिए, अब यहीं से जो है ये आगे बढ़ना शुरू हो जाएगी, यानी इसी अमावस्या से। इसको न्यू मून भी कहते हैं, न्यू moon, new न्यू moon, क्योंकि यहीं से नया मून जो है, नया चंद्रमा जो है शुरू हो जाता है। आप देखते होंगे प्रथमा द्वितीया को एक हंसिए के आकार का दिखाई पड़ता है। क्यों? क्योंकि ये चंद्रमा इस पृथ्वी का जो है चक्कर भी लगा रही है साथ में। देखिए यहाँ से अब यहाँ बढ़ चुका है, तो चंद्रमा और जो सूर्य का प्रकाश है वो इसके इतने ही भाग पर पड़ रहा है। और ये जो प्रकाश है परावर्तित, देखिए यहाँ से ये रोशनी यहाँ गई और यही रोशनी फिर पुनः पृथ्वी पर पहुँच गई, और पृथ्वी पर जो व्यक्ति खड़ा है उसको इतना ही भाग, जितना भाग पर इसकी रोशनी जाएगी उतना भाग दिखाई पड़ेगा। तो इस तरह से हमको जो है इसका एक हंसिए के आकार का जो है दिखाई पड़ता है। यही है चंद्रमा की कलाएं। और आगे बढ़ा तो जैसे जैसे ये आगे बढ़ रहा है, अब देखिए इसकी जो राउंड है इस तरह से हो रही है, ये जो रोटेशन है इस तरह से हो रहा है। अब ज़्यादा भाग सूर्य के समक्ष आएगा तो यहाँ पे देखिए इतना भाग दिखाई देने लगा, और फिर यही जो सूर्य का प्रकाश है यहाँ पड़ा और फिर परिवर्तित होकर यहाँ पृथ्वी पर आ गई, और जिससे हमको ये चंद्रमा का इस वाले से थोड़ा ज़्यादा हमको दिखाई देने लगा। ऐसे जब सप्तमी या अष्टमी, कोई एग्जैक्ट नहीं है कि अष्टमी को होता है कि सप्तमी को, कहने का मतलब है कि शुक्ल पक्ष के, देखिए ये अमावस्या से अब ये उजाले की तरफ जा रहा है, इसको कहते हैं शुक्ल पक्ष। तो सप्तमी अष्टमी को क्या होता है, चंद्रमा का आधा भाग हमें दिखाई पड़ने लगता है। अब देखिए क्योंकि ये वाला जो पोर्शन है अब उस तरफ जा रहा है और ये वाला जो पोर्शन है इस तरफ आ रहा है, यानी सूर्य की तरफ, तो सूर्य की रोशनी इस पर ज़्यादा पड़ेगी, इसलिए हमें सप्तमी या अष्टमी को क्या होता है, जो चंद्रमा है उसका आधा भाग हमें दिखाई देने लगता है, जिससे जो है या जो है अर्ध चांद भी हम लोग इसको कहते हैं। फिर उसके बाद क्या हो रहा है, यही भाग अब उस तरफ और, क्योंकि पाँच डिग्री तो झुकी हुई है और उसके आगे जा रहा है, तो इसका कुछ और भाग दिखाई पड़ने लगा, यानी आधे से कुछ और ज़्यादा। तो हमें जितना भाग और ज़्यादा दिखाई पड़ेगा वो इस रूप में देखिए बना हुआ है, और इसकी जो सूर्य की रोशनी यहाँ पड़ेगी फिर जो है पृथ्वी पर पड़ेगी, इस तरह से हमें आधे से ज़्यादा जो है चाँद दिखाई पड़ेगा। उसी प्रकार से फिर यहाँ पे पहुँचेगा, फिर हमको उससे भी ज़्यादा दिखाई पड़ेगा, और एक कंडीशन ऐसी आएगी। तो इस प्रकार आप देख रहे हैं जब ये पंद्रहवें दिन पहुँचता है, पंद्रहवें दिन।
पंद्रहवें दिन। तो इस पंद्रहवें दिन में क्या हो रहा है कि जो पूरा जो चाँद है वो हमको पूरा एक चाँद के रूप में दिखाई पड़ रहा है। जो चंद्रमा है पूरा एक चाँद के रूप में दिखाई पड़ रहा है, जिसको हम कहते हैं पूर्णिमा, जिसको हम कहते हैं पूर्णिमा। लेकिन अब आपके दिमाग में एक प्रश्न उठा होगा कि चंद्रमा यहाँ है, बीच में पृथ्वी है और इधर सूर्य है। अब यहाँ से इस मून को आप हटा दीजिए थोड़ी देर के लिए, क्योंकि नहीं तो आप समझ नहीं पाएंगे। हम यहाँ से इस मून को थोड़ी देर के लिए हटा देते हैं। ये लीजिए, हमने इस मून को हटा दिया। अब जो ये प्रकाश है ये तो पृथ्वी पर पड़ना चाहिए भाई, तो पूर्णिमा के दिन हमें पूर्ण, पूरी तरह से चंद्रमा कैसे दिखाई पड़ेगी? तो आपका सोचना सही है दोस्तों। ऐसा तब हो सकता है पूर्णिमा के दिन, जाहिर सी बात है कि पूर्णिमा के दिन अगर चंद्र ग्रहण होगा तो पूर्णिमा के दिन ही होगा, लेकिन प्रत्येक पूर्णिमा को नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? इसका भी लॉजिक है, इसका भी कारण है। पहला कंडीशन, ये अपसाइड लाइन में होना चाहिए। अपसाइड लाइन क्या है? ये एक भौतिक विज्ञान का जो है प्रश्न है। अपसाइड लाइन कहता है कि जब वस्तु जो है एक रेखीय क्रम में हो, यानी एकदम सीध, एकदम सीध में, तब जाके ये स्थिति बनेगी ग्रहण की। लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, जो ये चंद्रमा है ये मात्र पाँच डिग्री ही झुका है। जैसे मान लीजिए यहाँ पे ये कोई चीज़ नब्बे है तो पाँच डिग्री मान लीजिए इतना होना चाहिए, पाँच डिग्री, तो ये इतने पे है। और जो हमारी पृथ्वी है, अगर यही हम पृथ्वी को भी बनाएं, पृथ्वी को नब्बे डिग्री पे, तो यहाँ पे साढ़े तेईस अंश पे झुकी है, तो इतना उसका होना चाहिए। तो अगर ये इतना झुकी है और ये इतना है, तो जाहिर सी बात है इससे थोड़ा उभरा हुआ चंद्रमा दिखाई पड़ेगा, यानी कि इस पृथ्वी से इस रूप में दिखाई पड़ेगा। तो ये जो सन लाइट है, यानी इसका जो प्रकाश है, वो सीधा एकदम चंद्रमा पर पड़ता है, और जिसके कारण हमें ये जो चंद्रमा है पूरी तरह से हमें पूरी चाँद के रूप में दिखाई पड़ता है। दोस्तों, यही कारण है कि हर पूर्णिमा को या हर अमावस्या को सूर्य ग्रहण नहीं और हर पूर्णिमा को चंद्र ग्रहण नहीं होता है। उसके बाद फिर यही घटता क्रम, यानी कि उजाले से काले की तरफ जब चलता है तो उसे कहते हैं कृष्ण पक्ष।
अब यहाँ से घटते हुए क्रम में चलेगा, यानी जो सूर्य का प्रकाश है अब इसके इतने भाग पे नहीं पड़ेगा, इतने भाग पे दिखाई, मतलब इतने भाग पे प्रकाश पड़ेगा तो हमें यहाँ से इसका इतना भाग पूरा दिखाई देगा। फिर उसी क्रम में इससे थोड़ा और कम दिखाई पड़ेगा, यानी ये इतना पोर्शन नहीं दिखाई पड़ेगा, जितना भाग आप काला देख रहे हैं उतना भाग नहीं दिखाई पड़ेगा। उसके बाद फिर यही चीज़ आ जाएगी, जैसे शुक्ल पक्ष में आपने देखा था सप्तमी और अष्टमी, वैसे ही यहाँ कृष्ण पक्ष में सप्तमी और अष्टमी आ जाएगी। और यहाँ पे ये वाला जो पोर्शन है हमको नहीं दिखाई देगा और इसका जो सूर्य का प्रकाश है इसके आधे भाग पर पड़ेगा और इस तरह से हमें आधा भाग दिखाई पड़ने लगेगा। और फिर इसके बाद जो है इससे कुछ और कम दिखाई पड़ने लगेगा, यानी यहाँ का आधा से ज़्यादा भाग हमको नहीं दिखाई पड़ेगा, जितना भाग दिखाई पड़ेगा उतना जो है हम लोग पृथ्वी से देख पाएंगे। उसके बाद एकदम थोड़ा सा देख पाएंगे और फिर यही स्थिति आ जाएगी। तो यहाँ से चलने में पंद्रह दिन लग गया, यानी आधा मास ये बीत गया, जिसको हम कहेंगे कृष्ण पक्ष, क्योंकि ये जो चंद्रमा की कलाएं हैं अब यहाँ से जो उजाले से काली रात में जा रही है, धीरे धीरे जो है ये काली रात में फिर परिवर्तित हो जाएगी। और जब चंद्रमा यहाँ पहुँचेगा तो फिर वही कंडीशन आएगी कि सूर्य का प्रकाश इसके आधे भाग पर पड़ेगा और आधे भाग पर नहीं, तो जो आधा भाग है वो सूर्य के एकदम सामने है, तो परावर्तित होकर फिर वायुमंडल में जो है परिवर्तित हो जाएगी और जिससे हमें मून दिखाई नहीं पड़ेगा। और जब मून दिखाई नहीं पड़ेगा यानी चंद्रमा दिखाई नहीं पड़ेगा तो जाहिर सी बात है कि काली रात बनेगी, जिसको हम कहते हैं अमावस्या। तो दोस्तों आशा करते हैं वीडियो आप लोगों को जो है समझ में आया होगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हमें अनुमति दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।